साथियों स्वार्थ और अवसरवादिता में घीरी कॉंग्रेस के हालत ऐसी हो गई है कि कॉंग्रेस का शाही परिवार आजादी के इतने हाथ में पहली बार होगा और यह नोट करिए आजादी के बाद इतने चुना हुए पहली बार दिल्ली में कॉंग्रेस का जो साही परिवार रहता है वो कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा अगर यह शाही परिवार कॉंग्रेस को वोट नहीं देता है तो आपसे वोट मांगने का उनको क्या हक है वाई जहाँ इस शाही परिवार के लोग रहते हैं वहाँ कॉंग्रेस चुना भी नहीं लट रही है पहली बार ऐसा हो रहा है कॉंग्रेस की दुर्दशा कि उनका शाही परिवार खुद कॉंग्रेस को वोट नहीं कर पाएगा इधर राजुस्तान में क्या हो रहा है हमारे हां कॉंग्रेस के नेता गर गर जाकर के क्या कर रहे हैं कॉंग्रेस को वोट बदो पूरी कॉंग्रेस पार्टी हम पहले तो सुनते थे को वो कहते थे भाजबा को वोट बदो यहां पर पूरी कॉंग्रेस पार्टी गर गर जाके कह रही हैं कॉंग्रेस को वोट बदो दिल्ली में शाही परिवार कॉंग्रेस को वोट नहीं देता यहां कॉंग्रेस कहती है कॉंग्रेस को वोट मर दो यह हाल है इस पार्टी का इस पर आप भरोसा कर सकते हैं भाई यो बैनों इन दिनों जो लोग कॉंग्रेस छोड़कर बाहर निकले हैं बे एक बात बड़ी गंबीरता से बताते हैं वो सारे लोग कह रहे हैं कि कॉंग्रेस अब कॉंग्रेस नहीं रही है अब कॉंग्रेस अर्बन नक्षनों के कबजे में चली गई है कॉंग्रेस अब बाम अपन्थियों के चंगुल में फसी हुई है तो हमारे एक मित्रन उनको पूशा कि आप एक कैसे कहते हैं तो उन्होंने का उनका मैनिफेस्टों देख लीजिए इस बार का कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों देख लीजिए कॉंग्रेस ने अपने मैनिफेस्टों में जो कहा है वो चिंता जनक है गंबीर है और ये माववाद की सोच को धर्ती पर उतारने की उनकी कोशिस है उन्होंने कहा है कि अगर कॉंग्रेस की सरकार बनेगी तो हर एक की प्रॉपर्टी का सर्वे किया जाएगा हमारी बेहनों के पास सोना कितना है उसकी जांच की जाएगी उसका हिसाब लगाये जाएगा हमारे आदिवासी परिवारों में चांदी होती है सिल्वर कितना है उसका हिसाब लगाये जाएगा सरकारी मुलाजिमों के पास इतना जगाँ है क्या है क्差不多 पैसे कहाँ लोकरी कहाँ उसकी जाझ कि जाएगी कि इतना यह नहीं आगे क्या कहा है यह जो गोलो है बहनोंका और गश्योर स संपत्य है यह सब को समान रूसे वित्रित कर दी जाएगी क्या यह आपको मंजूर है क्या आपकी संपत्ति सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या आपकी संपत्ति को आपने मेहनत करके कमाई हुई संपत्ति को सरकार को हैटने का अधिकार है क्या क्या उस संपत्ति को मेरी मातां और बहनों की जिन्दगी में सोना वो सिरफ शो करने के लिए नहीं होता है उसके स्वाभिमान से जुड़ा हुआ है उसका मंगल सुत्र वो एक सोने का कीमत का मुद्दा नहीं है उसके जीवन के सपनों से जुड़ा हुआ है तो मुझे चिन्ने की बात कर रहे हैं आपने मैनी पेस्टो में गोल ले लेंगे सबको वित्रित कर देंगे और पहले जब उनकी सरकार्थ उन्होंने कहा था कि देश क संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है इसका मतलब यह संपत्ति कट्टी करके किसको बाटेंगे जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बाटेंगे गुष्पेठ्चों को बाटेंगे कि आपकी महनत की कमाई का पैसा गुष्पेठ्चों को भी जाएगा आपको मंजूर है यह कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कह रहा है कि उमाता और बहनों का सोने का हिसाब करेंगे उसकी जड़ती करेंगे जानकर इलेंगे और फिर उस संपति को बाड़ देंगे और उनको बातेंगे जिनको मनमोहन सिंग जी की सरकान ने कहा था कि संपति पर पहला अधिकार मुसल्मानों का है भायों बेहनों यह अरबन नक्सल की सोच मेरी माताओं बेहनों यह आपका मंगल सुत्र भी बचने नहीं देंगे यहां तक जाएं वीके न्यून रास्ट्र के नाम